एल्यो दोस्तों कैसे हैं आप सब रामजी की पट्षाला में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी त्यारी बहुत ही बड़ी अधंग से चल रही होगी दोस्तों आज हम अलंकार से रिलेटेड बहुत ही सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें अभी आप लोग सबस्क्राइब कीजिए बिना देरिक चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला प्रशन है हमारा कावे की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं आपने ये चीज बहुत अच्छे से चीजों को सुना होगा कि कावे शोभा कारान धर्मान अलंकारान प्रचक्षेत ये आपने संस्कृत में पढ़ा होगा आपने कावे की शुभा बढ़ाने वाले धर्म अलंकार कहलाते हैं अलंकार मतलब जो सुंदरता को बढ़ाते हैं जो कावे के सुंदर को बढ़ाते हैं उनको अलंकार कहलाता है इस उक्ती में प्रियुक्त जो धर्म शब्द है तो जिए धर्म शब्द है इसका यहाँ पर क्या मतलब है मजब से है बिल्कुल नहीं गुर्ण से है बिल्कुल यहाँ पर गुर्ण की बात है किसकी बात है गुर्ण की अगर यहाँ पर धर्म जो शब्द प्रयुक्त हो रहा है वो गुर्ण के लिए प्रयुक्त हो रहा है नहीं सत्कर्म के लिए और नहीं कर्तवे के लिए प्रयुक्त हो रहा है अगला प्रशन देखते हैं भाशा में शब्द और अर्थ की दृस्ती से सौनदर ये उत्पन्न कौन करता है तो आख बंद करके लगा देंगे कौन अलंकार ठीक है आपको पता है कि जो अलंकार होते हैं वो तीन प्रकार की होते हैं शब्दा अलंकार होते हैं अर्था अलंकार होते हैं पर सामानत है परिक्षाओं की तयारी में शब्द और अर्था अलंकार को ही पढ़ा जाता है तो श कौन सा कथन सही नहीं है अलंकारों की महत्ता के संबंद में इन में से कौन सा कथन सही नहीं है ये हमको देखना है अलंकारों से काव्य सौंदर्य में बरदी होती है बिल्कुल सही है अब इसमें ये देखना कौन सा सही नहीं है अलंकारों के मिना काव्य रचना संभव नहीं ह अलंकार कावे सौंदर्य उत्पन करते हैं ये इसमें आपका गलत हो जाएगा ठीक है ये इसका कतन अलंकारों की महत्ता के संबंद में नहीं है ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है आपको लगेगा गलत बता है पर नहीं ये प्रिवियस ये कोश्चन है और आपको इसी तरह से ध्यान रखना पड़ेगा एक्जाम में भी आपको ऐसी देखने को मिलेगा वह चोथा है अलंकारों से कावे में रोचकता और प्रभविष्णुता आती है प्रभविष्णुता का मतलब है अच्छा एक अच्छाई एक प्रगारता एक सौंदर ये एक अलग ही बात इसमें आजाती है प्रभुत्-्रभवुत्शं tamणता जैसे शब्डय ऐसा ही उखे तो ये चारों के से हो जाएंगे हैं जबकि अ आपका गल्त हो जाएगा अलंकारों की महत्ता के संब्न्द में ये नहीं ठीकि हैं ये अलंकारों के संदर युक्पन करते हैं ये इसके मतलब गुर्ण धर्म को बताता है ना की मात्ता को बताता है अगरा प्रश्न है निमलिकित में से कौन सा अलंकार का भेड नहीं है तो शब्दालंकार भी है छंदालंकार नहीं ठीक है ये आपका उत्तर हो जाएगा छंदालंकार नहीं है अभी हमने देखा शब्दा लंकार भी होते हैं अर्था लंकार भी होते हैं और उभया लंकार भी होते हैं अब सीधी सीधी पंक्तिया इसमें आ गई है पूलन में केली में कछारन में कुंजन में क्यारी में कलित कलीन किलकत है ठीक है तो देखते हैं पता लग जाएगा इस कावे पंक्ती में को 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 और को यहां पर को वर्ण की बार बार आब रखती हो रही है और जहां पर किसी वर्ण की बार बार आब रखती हो रही है और अनुप्रास अलंकार होता है अनुप्रास अलंकार क्या है शब्दा लंकार का एक भेद है इसका भेद है शब्दा लंकार का एक भीद है यह आपको धियान रखना चाहिए अगर कुछ ने मुदित मनुहर मानस देखा ठीक है तो इसमें कौन सा लंकार है तो देखो माँ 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 ठीक है तो माँ माँ जो बर्ण है उसकी अवरत्ती बार बार हो रही है तो यहाँ पर इसमें भी आपका क्या हो जाएगत अनुप्रास हो जाएगा यह आप देख के जाना विल्कुल है यह बहुत इंपोर्टेंट है पेपर में इने में से ही आपको मिल जाएगी मुझे पूरी उम्मीद है पेपर में इन ही में से आपको सब चीज़ें मिलें अगला है री जी री जी रहसी रहसी हसी हसी उठे सासे भरी आसू भरी कहत दई दई ठीक है अब यहाँ पर क्या चीज़ें देखो यहाँ पर कौन सा लंकार है यहाँ पर अनुप्रास लंकार है क्योंकि देखो यहां पर वर्णों की बार-बार आवरत्ती हो रही है यह सब चीजें यहां पर दिखाई दे रही है और अगर आपको और बहतर जानना हो तो इसमें जो अनुपरास अलंकारा उसके पांच भी दूते हैं ठीक है बृत्या अनुपरास होता है छेका अनुपरास ठीक है अगला प्रश्णै पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरकता है देखो पहले बिलकुल चीजें बिलकुल सेम लिखी हुई है ठीक है बस कौमे कांतर है कौमा नहीं चला गया तो अर्थ में परिवर्तन हो जाएगा पराधीन जो जन यहां तक बात रही और रुख गया यानि कि जो जन पराधीन है किसी दूसरे का दीन है नहीं स्वर्ग नरकता है ठीक है उनके लिए स्वर्ग नरक इसमें नहीं है ठीक है और पराधीन जो जन नहीं स्वर्ग नरकता है तो उनके लिए मतलब ये पूरी की पूरी बात यहां पर कही जा रही है तो इसमें कौन सा इसमें आपका अलंकार हो जाएगा अनुप्रास अलंकार और अनुप्रास में भी कौन सा हो जाएगा लाटा अनुप्रास कौन सा हो जाएगा लाटा अनुप्रास लाटा अनुप्रास की खास बात होती है कि चीजें बिल्कुल सेम टू सेम लिखी मिलेंगी आपको ठीक है जै वुकितू लिखी हुए पर अनवय करने पर थोड़ा सा अलग करने पर अर्थ का अर्थ को जाता है अर्थ का पर अर्थ का जो भाव है वैं परिवर्थे अगरा परश्ने समच आता हूं माइक थोड़ा गला पकाड़ लेता है दियेगए विकल्पों में से अनुप्रास अलंकार का उचित उधारन पहचानिए ठीक है तो सारंग ले सारंग चली यह नहीं है कानन कठिन भयंकर भारी यह हो जायगा क क भवव तो कवर्न और भवर्न की अवरतिय ओ रही है तो कानन कठिन भयंकर भारी यह चीज इसमें आपकी हो जाएगी शमा चाहते हैं ठीक है अगला प्रश्म देखते हैं अगला प्रश्म है हमारा वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे वही मनुष्य है जो की मनुष्य के लिए मरे तो कौन सा अलंकार है यहाँ पर आपका है लाटा नुप्रास कौन से है दोस्त? लाटा नुप्रास यहाँ पर आपका लाटा नुप्रास है अब लाटा नुप्रास का है जहाँ पर किसी उक्ती की यह शब्द की बार-बार अवर्त्ती हो रही है यह सब्द की आवर्थी एक से दिक बार हो रही है तुम्हाँ पर लाटा अनुपरास होगा तो यहाँ पर आपका अनुपरास अलंकार हो रही है अगरे प्रश्ने राम हर्दय जाके नहीं विपती सुमंगलता ही और राम हर्दय जाके नहीं विपती सुमंगलता ही तो क्लेली आपको पता होना चाहिए यह कौन सा है यह लाटानुप्रास है मैं भी बता के आया हूँ आपको सब चीजे समझ में भी आ रहे होगी अगर उक्ती या शब्द जू के तू लिखे हुए है पर उनके अर्थ में चिंतन करने पर अगर परिवर्तन आ जा रहा है अनवे के कारणान में परिवर्तन आ जा र चाही तो यहाँ पर जननी जैनन यहाँ पर आगर आ इह तो यहाँ पर लाटानुप्रास हो जाएगा अगर पुक्ति इन पंक्तिओं में से कौन सा अलंकार है अच्छा एक बात बतादेता हूं आज की वीडियो में केवलम 50 कृश्ण कवर करें क्योंकि फिर वीडियो बहु को डाला नहीं है यह first part है इसके बाद एक second part हम लोग अफ्लूर करें चारुचंद्र की चंचल किरने खेल रही थी जल्थल में खेल रही हैं जल्थल में तो चारुचंद्र की चंचल किरने तो चचचच ठीक है तो कौन सा हो जाएगा आपका अनुप्रास अलंकार हो जाएगा अगर प्रशने इन में से जो अनुप्रास अलंकार का लक्षन ना हो उसे च्छाटी है तो अनुप्रास अलंकार के लक्षन को च्छाटते हैं इन में से जो नहीं है वो निकाल शब्द शब्द के प्रारंब अथवा अंत में वर्णों की आवरती बिल्कुल सही बात ऐसा होता है प्रारंब में अंत में वर्णों की आवरती देती है आपको पता है सुत्यानुपरास भी होता है अंत्यानुपरास में तुक देखा जाता है तो अंत में भी अगर आवरत्ती हो जाती है, सब चीज़ हो जाती है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, आपका वनुक्रा सलंकार हो जाता है, एक या अनेक वर्णों की क्रमानुसार आवरत्ती, बिल्कुल सही है, पंक्ति की संपूर्ट्या आवरत्ती, ये नहीं होगा, पंक्त लगाना है अनुपरा सलंकार अगला है प्रिश्न सुग सर छी सर अगरन की आवरति हो रही है तो अनुपरा सलंकार अगला प्रिश्न है देखते हैं आप कौन बताएगा माला फेरत जुग भया फिदान मन का फेर और करका मन का डारदे मन का मन का फेर मन का मन का फेर कौन सा लंकार है तो देखते ही पता लग जाएगा yamakalankar है yamakalankar actually में क्या है आपके शब्दा लंकार का ही एक भेर है और यहाँ पर एक ही शब्द बार-बार आता है एक ही शब्द यमकलंकार में क्या होता है एक ही शब्द की आवरती होती है शब्द की आवरती बार-बार होती है और उस शब्द की आवरती के बार-बार होने के बाद प्रतियक बार प्रतियक बार शब्द के भिन अर्थ निकलते हैं जैसे कि यहाँ पर क्य चीजे ये वाला कि माला फेरत जुगवया और फिराना मनका फेर है ना फिराना मनका फेर तेक है करका मनका डार दे मनका मनका फेर तो एक शब्द तो यहां पर आ गया मनका और दूसरा यहां पर आ गया मनका तो शब्द तो एक है पर अर्थ भिन भिन हो रहा है कैसे करका मनका यानि कि हाथ में जो माला होती है जो माला होती है ऐसे उसमें मनके होते है ना पूरे दाने होते है तो कर का मनका तो पहले वाले मनके का अर्थ है माला का मोती और मनका मनका फिर यानि कि मन रूपी माला का मनका यहाँ पर भाव दिये जा रहा है तो जो मन का शब्द है, यहाँ पर दोनु के मिन अर्थ हो रहें इसलिए यहाँ पर आपका यमक अलंकार है ठीक है? अब अगले पस्षने की तरह बढ़ते हैं अगले पस्षने दिए गए वाक्ये में प्रीक्त अलंकार के भेद का च्छेन दिये गए विकल्प में से करें ठीक है यानि की पूरा का पूरा एक्जाम्पल आपको दे दिया है ठीक है एक्जाम्पल आपको दे दिया है एक्जाम्पल देने के बाद आपसे पूछा जा रहा है कि भाई इसमें क्या अर्थ इसका निकलेगा तो उचे घोर मंदर के अंदर रहानवारी उचे घोर मंदर के अंदर रहाती है ठीक है उचे घोर मंदर के अंदर रहानवारी उचे घोर मंदर के अंदर रहाती है तो उचे घोर मंदर लेको यहाँ पर यह तीन शब्द बहुत सारे शब्द यहाँ पर यहाँ पर जो मुख्य शब्द है वो मंदर है क्या है मंदर यह पारवती जी के संदर में बात की गई है क्योंकि पारवती जी के बारे में मानिता है या मानिता नहीं है बिल्कुल मंदर सची है कि पारवती जी हिमाले की पुत्री है और उनका विवाग इन से हुआ है भगवान शंकर से उनका विवाग हुआ है तो पहले तो क्या था कि उचे घोर मंदर के अंदर रहानवारी यानि कि उचे उचे महल में रहने वाली महलों में रहने वाली नहीं पहले का अर्थ है महल पहले का अर्थ है महल और उचे घोर मंदर के अंदर रहती है तो अब कहा रहे रही है पहले तो महलों में रहती थी अब भवान शंकर के साथ ब्याँ हो गया तो उचे घोर मंदर के अंदर गोर मंदरों में यानि की अब गुफाओं में रहती है तो अभी यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका यमक अलंकारिश में हो जाएगा अज़ित प्शन है सजना है मुझे सजना के लिए तो यहाँ पर देखो क्या चीज़ है सजना और सजना अब शब्द बिलकुल एक है पर इनका अर्थ अलंकारिश में है पहले सजना का है सजना मतलब श्रिंगार करने संबन्द है और दूसरा का है पती से इसके लिए पती के लिए पहले का है श्रिंगार तो दोनों का भिन्न अर्थ यहाँ पर निकल कर रहा है अगञा है हमारा तरणी के ही संघ तरल तरंग में तरणी ढूबी थी हमारी ताल में तरणी तो यहाँ पर जो शब्द है वो तरणी है तरणी एक और तरणी दो अब शब्द बिलकुल एक जैसा दिखाई देरा हमको पता है क्या है यमक औलंकार है आप ऐसे भी याद रख सकते हैं तरनी के ही संग तरल तरंग में तरनी डूबी थी हमारी ताल में तो पहला जो तरनी है उसका है क्या अर्थ सूर्ये से सूर्ये से जबकि दूसरी तरनी का अर्थ जो है वो नाव से किसे है नाव से तो तरनी के ही संग, तरल तरंग में तरनी डूबी थी हमारी ताल, ठीक है, तरनी, सूरिय, यह आप समझ सकते हैं, अगला है, खग कुल, कुल कुल सा बोल रहा, खग कुल, कुल कुल सा बोल रहा, तो यहाँ पर देखो, यह कुल जो शब्द है, और कुल कुल, यह तो मतलब खग कुल, खग कहते हैं पक्षी को, और कुल कहते हैं मतलब समू को, यानि कि पक्षियों का समू, जो कुल शब्द है, इसके यहाँ पर दो अर्थ निकल के आ रहे हैं, तो यमक है, पहले कुल का अर्थ है आपका समू से, यानि कि पक्षियों का गृप, पक्षियों समू, और दूसरे कुल-कुल का शब्द अर्थ है कलरव से, यानि की पक्षियों का जो स्वमू है वह कलरव कर रहा है तो एक शब्द आया और उसके दो अर्थ निकले, तो क्या आगा है? यमक आपका आगे अगले प्रश्णी की तरह बढ़ते हैं ये तो आप देखते लगा देंगे कनक कनक टे सौगुनी मादक ता दिकाए या खाए बोराए नर वापाए बोराए तो कनक कनक शब्द का दो बार प्रयोग हुआ है तो आपने भच्पन से पढ़ा हुआ यमक है पहले कनक का अर्थ आपका सोना से है ठीक है और दूसरे कनक का अर्थ आपका किसे है आपके धतूरे से है अब बहुत सारे लोग बोलते है कि सर इसका भी ध्यान रखना चाहिए अगर यहाँ पर या खाए बोराए अगर खाने वाली बात आजाए तो पहले वाले का धतूरा हो जाता है या पहले पाए वाला आजाए तो उसका सोना हो जाता है तो अगर पाए पहले है तो सोना है और खाए पहले है तो धतूरा है पर इनका दोनों का अर्थ यह है एक का सोना है एक का धतूरा है या आप ज्यान रखना है अगला है जेते तुम तारे तेते नबह में न तारे तो तारे तारे शब्द जुदोबार आया ठीक है अब ये गंगा जी के संदर में बात आ रही है कि गंगा जी की पतित पावन है उन्होंने बहुत सारे लोगों को तार दिया है भवसागर से पार कर दिया है तो पहले वाले तारे का जो अर्थ है वो पवित्र करने से है इससे पवित्र करने से भवसागर से पार करने तारे के पार तार दिये है ना और दूसरे वाले का जो अर्थ है वो तारों से ही है स्तार से है तो यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा यमक अलंकार आपका हो जाएगा अगला देखते हैं तेरी बर्ची ने बर्ची ने हैं खलनके तेरी बर्ची ने बर्ची ने हैं खलनके तो इसमें भी कौन सा हो जाएगा इसमें भी आपका यमक अलंकार हो जाएगा देखो यहां पर तेरी बर्ची बर्ची मतलब वो चाकू जो होता है तलवार जो होती है उसने क्या काम किये बर्चीने खलन के ठीक है किसके के दूसरे जो मतलब है उनसे जो बर है ठीक है बर है इसका ये है पती तो जो खलन है जो दुस्ट लोग है उनके बरों को छिन लिया है ये है तो बर्ची और बर्ची तो यहाँ पर चाकू से अर्थ है इसका और दूसरे इसका अर्थ है पती से अगला गया इसके देखो जा गया सूर सूर तुलसी ससी उडगन केसव अदास अबके कभी खद्योत सम जहता करत प्रकास तो खद्योत कहते हैं जुगनू को ठीक है तो यहाँ पर क्या कादे को यहाँ पर दो बार शब्द का प्रियों हो रहा है सूर सूर तुलसी ससी यानि कि यह जो पहला वाला सूर है यह सूर दाजी के बारे में किसके बारे में यह सूर दाजी को अभी वेक्त कर रहा है जबकि दूसरा सूर सूर्य को दिखा रहा है तो सूर सूर तुलसी ससी यानि कि सूर जो है वो सूर्य है तुलसी ससी है तो ससी किसको कहते है चंद्रमा को सूर सूर तुलसी ससी उडगन उडगन कहते है नक्षत्रों को तारे को केशवदास है न केशवदास है और अब के कभी जो आजकल कभी है वो खद्योत सम है यानि कि जुगुनू के समान है जहता करत प्रकास यह है तो इसमें आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा इसमें भी आपका यमक अलंकार हो जाएगा यह आपको बहुत अच्छे से ध्यान दखने यह आगे बढ़ते यह आ गया तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है ठीक है तो तीन बेर यहापर तो तीन बेर है यह दो बार आया है ठीक है तीन बेर यह सब इंपोर्टन चीज़े आपकी हो रही है यही से आपको सभी होता है बदरी बदरी फलम कहते है संस्कृत में तो बदरी जो होता है बेर होता है आपने खाया होगा और जब फरवरी मार्च में महाशवरात्री आती है उस समय बेर भोत किलता है लोग चड़ाते है वगवन चंकर को तो तीन बेर खाती थी और वो तीन बेर खाती है तो तीन वाले तीन बेर का अर्थ है तीन तीन समय ठीक है मैं सही कर देता हूं तीन बेर तो तीन बेर बेर किसको उतना है तीन समय तीन पहर में और अब वो क्या करती है केवल तीन बेर खाती है पहले वो तीन तीन समय खाती थी अब वो तीन बेर ही खाती है तो इसमें कौन सा अलंकार की आते हैं उनको घटा कहते हैं तो पहली वाली का अर्थबादलों से है और गमंड घटना मतलब की कम होने से है गमंड के नस्ट होने से है तो इसमें कौन सा लंकार हो जाएगा आपका यमक अलंकार इसमें हो जाएगा अगला प्रश्ण है यह देखू जहां शब्दों, शब्दान्शों या वाक्यान्शों की आवरत्ती होती है किन्तु उनके अर्थ भिन्द होते है वहाँ पर कौन सा लंकार होता है तो अभी हम बार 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 पड़ रहे है जहाँ पर शब्दों की शब्दान्सों की वाक्यों की आवरत्ती बार-बार हो किन्तु हर बार उनके आरत भिन्नों तो महाँ पर कौन सा होता है महाँ पर हमारा यमा कलंकार होता है अगला प्रश्ण है सारंग ले, सारंग चली, कई सारंग की ओट सारंग जीनों पाई के सारंग कई गई चोट तो यहाँ पर सारंग शब्द की बार-बार आवरत्ती हो रही है ठीक है देखो कितनी बार आवरत्ती पांच बार आवरत्ती हो तो एक से अधिक बार आवरत्ती होती हो हर बार अलग अर्थ निकलता है तो यमक अलंकार होता है समझा देता हूँ ठीक है पहला सारंग ये है दीपक है पहले सारंग का है दीपक दूसरे का है इस ती तीसरे और चौथे सारंग का अर्थ है जो आचल होता है है ना आचल होता है ना कपड़ा आपको सौंज में आएगे पौपर बारू उर्बसी सुनी राधी के सुजान तू मोहन के उर्बसी है उर्बसी समान तो यहाँ पर उर्बसी उर्बसी और उर्बसी ये तीन बार आया है पर तीनों बार इसका अर्थ भिन है तो यहाँ पर यह मकलंकार है पहली बात तो उर्वसी अफसरा से है किस से उर्वसी अफसरा कि तौपे बारू उर्वसी कि तुझ पे नुचावर कर दू उर्वसी को सुनी राधी के सुजान हे राधा जी आपके उपर मैं उर्वसी को भी निचावर कर दूँगा तुमोहन के उर्वसी अब फिर आ गया उर किसको कहते है हरदय उर्वसी यानि कि हरदय हरदय में बसी और तीसरा है उर्वसी समान तो तीसरे उर्वसी का जो अर्थ निकल के आता है वो आभूशन से या गेहने से निकल कराता है तो यहां पर यमक अलंकार आपका हो जाए अगले प्रशने निमलिकित में से कौन सा शब्दा अलंकार है तो शब्दा अलंकार कौन सा है इसमें आपको देखते ही पता लग जाएगा शब्दा अलंकार इसमें यमक है, जबकि ऊपमा, रूपक और उत्प्रेख शायँ ये किसके हैं ये आपके अर्था लंकार हैं और जबकि यमक, शलेश, और आपका अनुपरास और एक और लगा लें, वक्रोप की और लगा लें तो ये चारो के चारो आपके शब्दा लंकार हो जाते हैं ये आपको ध्यान दखने अगर पुछने रहीमन पानी राखिये बिनु पानी सवसून पानी गए न उबरे मोती मानस चून मोती मानस चून तो अब यहाँ पर कौन सा लंकार है आपको देखते हैं पता लग्या होगा कि आपने पढ़ा होगा यहाँ पर स्लेश अलंकार है अब स्लेश अलंकार में क्या होता है कि एक ही शब्द का प्रियोग भिन भिन अर्थ में जब प्रकट होता है ठीक है ना जब एक ही शब्द की आवरती बार बार होए और प्रतियक बार उसका अर्थ भिन निकले तो यमक है और जब किसी शब्द की आवरती एक ही बार हो परंतु उसके अर्थ अलग-अलग निकले ठीक है जैसे कि कनक-कनक था कनक कनक था तो एक ही शब्द के अवर्थी दो बार हो रहे थी तब इस कनक का अर्थ दूसरा था इसका दूसरा था जब की यहाँ पर यह जो पानी शब्द है यहाँ पर यह है एक ही पर इसके अर्थ तीन निकलेंगे जब एक ही शब्द के अधिक अर्थ निकले तो श्लेश है और जब एक ही शब्द की अवर्ती बार बार हो और हर बार उसके अलग अर्थ निकले तो यमक होता है ये बात आपको ध्यान रखनी है तो यहाँ पर क्या चीज लिखी है कि रहीमन पानी राखी बिनु पानी सबसून कि रहीमन रहीम जी कह रहा है कि भाई पानी को रखो बचाओ बिना पानी के सबसूना है पानी गए न उबरे मोती मानुस चून ये तीन चीज आपको इसमें याद रखने हैं तो पहली बात है कि जो मोती होता है वो बीना पानी के नहीं रह सकता है ठीक है अब मोती के संदर्ब में अलग है कि मोती के लिए क्या है पानी गए ना उबरे मोती मानसूल कि मोती की जो चमक है वो जल से है ठीक है मनुष्य के संदर्ब में बात आईए तो मनुष्य के संदर् कर हो जाए अगला है चिर जीवों जोरी जुरे क्यों न सने हगम्हीर को घटी में ब्रसभानुजा को घटी में ये ब्रसभानुजा वे हल्दर के वीर तो यहाँ पर आपको देखने को क्या चीज मिल रही होगी यहाँ पर जो ब्रसभानुजा है ठीक है ब्रसभानुजा है औ और ये जो शब्द है इसके यहाँ पर अनेक अर्थ निकलेंगे ठीक है ब्रश भानुजा इसके यहाँ पर दो अर्थ देखने को मिलेंगे तो जब एक ही शब्द के अनेक अर्थ देखने को मिलें ठीक है तो वहाँ पर कौन सा होता है अब ब्रश भानुजा ब्रश भानुज उसकी अनुजा कोन होती है ब्रशभानुजा उसकी अनुजा कोन होती है गाय होती है ठीक और दूसरा ब्रशभानुजा ब्रशभानुजा गाय हो जाएगी पहला आर्थ तो यह हो गया दूसरा आर्थ हो जाएगा ब्रशभानुजा अब देखो समझो ब्रशभानुजा तो ब लग जाता है तो पुत्र हो जाता है जा लग जाता तो पुत्री हो जाता है दूसरा अर्थ निकले इसका राधा जी तो चिर्जीयों जोरी जुरे क्यों न सनेह गंभीर को घटी ये बन ब्रसमहानु जावे हल्दर के वीर आप सीधे लगा देंगे श्लेश अलंकार क्या होता जातन की जाई परे शाम हर्त दुति होए मेरी भवबाधा हरो राधा नागरिशोई जातन की जाई परे शाम हर्त दुति होए ये किसका दोहा है ये विहारी का बहुत प्रसिद्ध दोहा है क्योंकि नागरता दिखाई दे रही है नागरता आपके किस काल में दिखाई दी रीति काल में श्रंगार काल में दिखाए दी तो अगर इसका उत्तर आप से पूछा जाए ये आपकी टैट की परिक्षा पूछा गया था दोजार एठारा में तो इसके दो उत्तर सही है यमक अलंकार भी सही है और आपका श्लेश अलंकार भी इसमें सही है ये चीज़ आपको भिएंद रखने है ठीक है अब इसमें समझने वाली बात क्या है कि इसमें स्लेश भी है और वो भी है तो इस दोहे में जो शाम है जिस दोहे में जो शाम शब्द प्रियोग हो रहा है ये वाला इसमें जो श्याम है इसके दो अर्थ निकलते है तो श्याम शब्द के दो अर्थ निकल रहे हैं तो इस कारण से इसमें क्या हो जाएगा श्याम का एक अर्थ भगवान क्रश्न से है और दूसरा अर्थ निकलता है सावला से किस से निकलता है सावलासन ही करता तो जहां पर एक ही शब्द के दो अर्थ निकले महापर क्या होता है महापर स्लेश अलंकार होता है और जबकी इसमें बात की जाये आपकी किसे सोरी इसमें एक तो है आपका स्लेश एक है आपका रूपक दीमाक से निकल गれ अगदम दूसरा है आपका रूपक रूपक अलंकार में क्या होता है रूपक अलंकार में भेद रही तारूप होता है यानि कि बिल्कुल उन्ही को मान लिया जाता है ठीक है उन्ही को बिल्कुल इसमें मान लिया जाता है तो इसमें इसमें आपका रूपक अलंकार भी है ये चीज आपको ध्यान रखनी है बहुत ज़रूर ठीक है चलो आगे बढ़ते अगला प्रशन है जिस कावे पंक्ती में प्रियुक्त किसी एक ही शब्द के एक से अधिक अर्थों वहाँ पर क्या होता है एक ही शब्द के एक से अधिकर्थ होते है तो आख बंदकर के क्या लगाते है वहाँ पर शलेश अलंकार को लगाते है अगला प्रशन है रावन सिर सरोज बनचारी चली रगुवीर सील मुख धारी तो सील मुख में कौन सा अलंकार है सील मुख सील मुख में यहाँ पर शलेश अलंकार है क्योंकि जो शब्द सील मुख है इसके दो अर्थ निकलते है इसके दो अर्थ जहाँ पर एक ही शब्द के दो अर्थ निकलते है वहाँ पर आपका शलेश अलंकार होता है पहला जो शील मुख होता है वो भवरे को भी कहा जाता है जो भौरा होता है उसको सीली मुख कहा जाता है और जो भान होता है धनुश भान वाला बान होता है उसको भी सीली मुख कहा जाता है ठीक है यह आपको ध्याने अगला आगे है निम्नांकी पंक्यों में प्रियुक्त अलंकार बताईए रनित भ्रेंग घंटावली जरित दान मधुनीरू मंद मंद आवत चलियो कुंजरू कुंज समीरू कुंजरू कुंज समीरू तो कौन सा है आख मंद करके इसमें स्ट्रीश लगा देंगे पर अगर आपको इसमें समझना भी है तो इसमें जो समीर शब्द है कौन सा समीर यह है जो समीर शब्द है इसके यहाँ पर दो अर्थ निकल रहे हैं पहला अर्थ है इसका मदमस्त हाथी कुंजरू कुंज समीरू और दूसरा अर्थ इसका निकलता है क्या कुंज में प्रवाहित सुन्दर धिर धिर चलने वाली हवा से समीर हवा भी कहते हैं और ये तो ये चीज आपको ध्यान रखने शलेशन है अगला प्रशन है अजो तर्योनों ही रहो शुती सेवक इक रंग ये मतलब त्रिटिकल कोश्रन है अपने ये सब अपने आप में त्रिटिकल कोश्रन है तो इनको आपको ध्यान रखना है इसमें आपका क्या है शलेश अलंकार है क्योंकि यहां पर जो तर्योना शब्द है कौनसा तर्योना शब्द है इसका तर्योना तर्योना होता नहीं तर्योना जैसे भी हमने देखा के तारे और तारे अभी हम यमक में देखे आए गंगा जी के बारे में अजो तर्योना ही रहो शुर्ति सेवक की करेंगे तर्योन, तर्योना है इसके यहाँ पर दो अर्थ निकल ले है यहाँ पर दिखा देता हूँ इसके दो अर्थ निकल ले है पहला अर्थ है पार लगना है ना पहला अर्थ है पार ना लगना है ना तर्योना है ना लगा हुआ है पार ना लगना और दूसरा है एक आभूशण है ना एक आभूशण संबंदी क्या चीज़े एक आभूशण संबंदी है यह आपको समझते है अगला पशन है मैं सुकुमारी नाथ बन जोगू इसमें कौन सा अलंकार है यह बहुत इंपोर्टन है यह बहु काकू बट्रोकती है तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि जब बात कही कुछ जाए ठीक है मतलब आपने बात कही आपने नॉर्मली कोई बात कही ठीक है और जब सुनने वाला अब मतलब अलग ही उसमें लेता है अलग ही उसकारत निकलता है तो वहाँ पर बट्रोकती होत तप मो कह भोगू ये पूरा का पूरा लिखा हुआ है तो यहाँ पर क्या लिखा जा रहा है यहाँ पर जो परवती जी जी बोल रही है मैं शुकुमार इनाथ बन जोगू ठीक अब उन्होंने क्या कहा उन्होंने तो कहा कि मैं शुकुमार इनाथ बन जोगू ये क्या के संद वीपसा अलंकार को दूसरे किस नाम से जाना जाता है वीपसा जो अलंकार होता है उसको पुलरुप्ती प्रकाश अलंकार के नाम से जाना जाता है यह आपको बहुत अच्छे से ध्याना है ठीक है अगला प्रश्ण सागर सा गंभीर हुदे हो गिरी सा उचा हो जिसका मन तो आपको आँख बंद करके लगा देना है जहाँ पर सा ठीक है जहाँ पर सा आ जाए, समान आ जाए यह सब चीज आ जाए जहाँ पर तुल्ना की जा रही हो जहां उपमे की उपमान से तुलना की जा रही हो वहाँ पर क्या होता है अब जो उपमे किसको कहते है उपमे किसको कहते है उपमान किसको कहते है उपमे कहते है जिसकी तुलना होती है जिसकी होती है तुलना और जिससे उपमान क्यों होता है जिससे होती है जैसे कि किसी कोई है उसके मुख को बोला के भई तुमारा मुख चंदरमा के समान है तो यहाँ पर जो मुख है यानि कि जिस व्यक्टि का मुख है वो उपमे है और जिससे हो रही है वो है आपका उपमाण, ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखें सागर सा गंभी हरदे हो यानि कि हरदे की तुलना किसे की जारी यह सागर से कि सागर के समान है और गिरि सा उचा हो जिसका मन तो यहाँ पर सीधे आप क्या लगा देंगे उपमा अलंकार लगा देंगे आँख बंद करके ठीक है यह चीज़ समझे अग्या प्रशने चाया है माथे पर आसिरवादसा है ना चाया है माथे पर आसिरवादसा यानि कि माथे पर जो चाया है वो उसकी तुल्ला किस से की जा रही है आसिरवादसा यानि कि माथे पर चाया उसी इस तरह से है इस समान है इसके समान है जैसे आसिरवाद है आशीरवाद है सोरी मैंने कुछ चरण गरत कर दिया था तो इसमें क्या हो जाएगा आपका उपमा हो जाएगा अर्विंद से शिशु ब्रिंद कैसे सो रहे तो यहाँ पर अर्विंद यह देखिए अर्विंद क्या है अर्विंद कहते है कमलक और से सास समान यह आ रहे हैं तो देखते ही पता लग जाएगा क्या है आपका इसमें उपमा है इसमें कुछ भी सोच बिचार की आवशक्ता नहीं है बिलकुल भी है न, यहां पर कुछ और पूछा गया है, एक मिनूद, तो यहां पर पूछा गया है, पंक्ती में अरविंद शब्द क्या है, अरविंद शब्द क्या है, तो यहां पर क्या है, वाचक उपमान, साधरन धर्म या उपमे, ठीक है, साधरन धर्म या उपमे, यहां पर थोड़ जिसकी तुल्ना हो, शिशु ब्रंद की तुल्ना हो रही है, यानि शिशु ब्रंद आपका उपमे है, और तुल्ना किस से हो रही है, अरविंद से कमल से हो रही है, तो ये आपका उपमान है, ये आपको बहुत अच्छे ध्यान हो, अगला प्रिशने, नवल सुन्दर शाम श तुलना किस से तुलना किस से की जा रही है ? अगला प्रशन है तो सरिस समान इस तैट हैं ? तो इसमें क्या पूछा गया है ? पीपर पात सरीस मन डोला तो इसमें मन क्या है तो मन इसमें उपमा है क्योंकि मन की जो तुलना है देखें मन की जो तुलना है वो पीपर के पात यानि की पीपल का जो पत्ता है उसके साथ की जा रही है पीपर पात तो पीपर पात क्या है पीपर पाथ है उत्मान क्योंकि पीपर पाथ से तुल्ला की जा रही है किसकी मन की तो मन उत्मे और पीपर पाथ उत्मान हो जाएगा ये चीज़ आपको ध्यान नहीं बाचक शम्द कौन से होते हैं तो इस्सा से समानी होते हैं ये होता है खिली हुई हवा आई, फिर की सी आई, चली गई, इसमें कौन सा आपका लंकार हो जाएगा, इसमें आपका उपमा लंकार हो जाएगा, यानि कि खिली हुई हवा आई, और फिर की सी चली गई, तो ये जो हवा आई, और ये चली गई, ये किस तरह चली गई, ये फिर की की तर आई थी और चली गी उसके साथ तुल्नक की गई, जहां तुल्नक की जाती है महाँ पर उप्मा हो बस दो तीन प्रेश्च नो हो रहे हैं, मोम सातन घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका, तो देखो सा आ गया है तो इसमें कुछ पता नहीं, कि जो मन है, जो मोम सातन है वो घुल चुका, अब दीप सा मन जल चुका, तो रहा है, तो तो फिलना हो रही है, सीर्य आपको लगा नहीं, कुछ पता है, उप्मा अलंक कार, एक सर्थ, कुन अलन्चे स्थ, हरीपद कोमल कमल से, ठीक है, अब धेखो यहाँ पर चारो चीज़ें भी खई देखो, हरीपद यानि कि भगवान के चर्ण, कि ये कोमल, sav हरना धर्म, यानि कि जिस आधर पर तुल्ला की जा रही है, कमल से, तो कमल कमल होता है, से क्या हो गया है, आप वाचक्षब दो गया, तो सीधे कौन सा हुआ, उकुमा हो गया है? क्या हो गया उकमा के हरी पद रख्वान की चर्रमों की ला नहां वो कमल से की जा रहे हैं और लाश्ट प्रश्ण है उपमास अलंकार में तो यह आप से पूछ सकता है उपका अर्थ है आपका समीर क्लास में लगबक 50-60 और बच जाएंगे 50-55 और है तो वो सब कर देंगे अगर आपने ये क्लास देख लिए तो उम्मीद करता हूं आपको अच्छी लगी होगी अपने दोस्तों शेर करना न भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए इसी इच्छी बात के साथ आप देख रहे हैं ते राम जी की पार्ट शाला मैं हूं राम भारत द्वाज जै हिंद ज आप आप